देश की सबसे बड़ी आटो मेकर कमपणी मारुती सुजुकी ने एक बहुत बड़ा फैसला ले लिया है कमपणी ने अपनी और देश की सबसे सस्ती हैच पैक कार आल्टो 800 को अब बंद करने का फैसला लिया है Alto 800 का production बंद कर दिया है और company अब stock में बच्ची है इसकी यूनिट्स को ही बेच पाईगी तो चलिए आपको भी बताते हैं कि इस किफायती hatchback को बंद करने के पीछे आखिर वज़ा क्या है जानकारी के मताबिक इस entry level hatchback को बंद करने के वज़ा segment में कम बिक्री और एक अप्रेल से लागू हो रहे BS6 phase 2 norms है कम बिक्री के चलते BS6 phase 2 के अनुरूप Alto 800 को अपडेट करने के लिए खर्चा करना company के लिए व्यावा हर एक नहीं था लगभग 4,500,000 यूनिट के साथ वितवर्ष 2016 में entry level hatchback segment बजार का लगभग 15 प्रतीशत था जबकि वितवर्ष 23 में ये लगभग 2,500,000 यूनिट के साथ 7 प्रतीशत से भी कम रहे गया है मारूती की अधिकारिक website के मताबिक Alto 800 की कीमत 3.54 लाख रुपए से लेकर 5.13 लाख रुपए एकसो शोरूम तक जाती है कार को बंद किया जाने के साथ Alto K10 अब मारूती सुजूकी की सबसे सस्ती कार बन जाएगी Alto K10 की कीमत 3.99 लाख रुपए से लेकर 5.94 लाख रुपए एकसो शोरूम के बीच है Alto 800 में 796 CC का पेट्रोल इंजन दिया गया है जो की 48 PS की मैक्सिमम पावर और 69 अनम का पीक टॉक जनरेट करता है इसमें CNG का भी option आपको मिल जाता है CNG मोड में पावर और टॉक के आकड़ अगर आपको बताए तो यह 41 PS पावर और 60 अनम का पीक टॉक जनरेट करती है इसके अलावे से 5 स्पीड मैनुल ट्रांसमिशन के साथ अविलिबल कराया गया है मारुटे सुजु के आल्टो 800 को इंडियन मार्केट में कमपनी ने सन 2000 में लौंच किया था मारुटे ने 2000 तक इस कार की लगभग 18,000,000 यूनिट्स बेची आल्टो K10 ने 2010 में बाजार में प्रवेश किया इसके बाद 2000 से अब तक कार निर्माता ने आल्टो के 10 की 17,000,000 यूनिट्स और आल्टो के 10 की 9,500,000 यूनिट्स बेची